Good morning all of you. आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। Yes, my name is Md Nazmul Hoda and this is your beautiful channels biotobio। बच्चे, हम लोगों ने हेल्थ एंड डिजीज यानी Class 12th का करंट सिलेबस के अनुसार सातवां चैप्टर हम लोगों ने आ, कर लिए थे। उनके कुछ ऑब्जेक्टिव हम लोगों ने कुछ सॉल्व कर लिए थे। जो नहीं देखे हैं वो biotobio चैनल पे जाए और उनके सारे के सारे लेक्चर पड़े हुए हैं, उनको आप लोग पहले देख लीजिए। ये चैप्टर आप लोग को पहले बता रहा हूँ कि ये चैप्टर जो है अभी सिलेबस के, आ, सिलेबस से हटा दिया गया है, फिर भी इनसे कुछ कुछ क्वेश्चंस उठा सकते हैं, इसीलिए मैं समझता हूँ कि इससे लगभग 10-20 क्वेश्चंस कम से कम, आ, जो है ट्राई कर लेनी चाहिए हम लोग को, ताकि अगर कोई क्वेश्चंस अगर दे भी दे तो हम लोगों से सॉल्व हो जाए। और मैंने इस चैप्टर को पढ़ाया भी था, तो इसीलिए इसको बेकार जाने नहीं देंगे। तो चलिए गाइज स्टार्ट करते हैं बिना लेट किए। चैप्टर का नाम आप जानते हैं, strategy for enhancement in food productions, class 12th का। ये चैप्टर नंबर आपका जो है करंट सिलेबस के अनुसार आठ, आठवां चैप्टर है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे चैप्टर, अ, 9 ही लिखा गया है, कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग बस इसको जो है सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। कहा है क्वेश्चंस, निम्नलिखित में कौन पशुपालन में सम्मिलित नहीं है? यानी ये जो चार ऑप्शन दिया हुआ है आपको, ये चार ऑप्शन में आपको ये चुनना है कि पशुपालन के अंतर्गत नहीं रखा गया उसको। पशुपालन, which of the following is not included in animal husbandry. Option है पिसीकल्चर, दूसरा ऑप्शन है पोल्ट्री फार्म, तीसरा ऑप्शन है एपीकल्चर और चौथा ऑप्शन है ऑर्गेनिक फार्मिंग। यानी पिसीकल्चर का मतलब होता है मत्स्य पालन, पोल्ट्री फार्म का मतलब होता है कुक्कुट पालन, एपीकल्चर का मतलब होता है मधुमक्खी पालन और ऑर्गेनिक फार्मिंग का मतलब होता है कार्बनिक खेती, या फिर हाँ ऑर्गेनिक खेती इसको बोला जाता है। तो क्या आंसर हो जाएगा इसका? इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑर्गेनिक खेती, यानी डी नंबर आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डी नंबर आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव कर रहे हैं। क्वेश्चंस क्या है, कौन सी मधुमक्खी शहद का निर्माण करती है? यानी मधुमक्खी, ऐसा मधुमक्खी का नाम बताइए जो शहद बनाता है, या which honey bee is formed honey, शहद कौन बनाने का काम करता है? ड्रोन या male honey bee, queen honey bee या वर्कर हनी बी, या फिर ड्रोन और क्वीन दोनों, यानी ए और बी दोनों। तो इसका आंसर आप लोग को पता है, मुझे लगता है ऐसा है कि एक कार्यकर्ता मधुमक्खी होता है, जो फीमेल होते हैं वो क्या करते हैं, आ, शहद बनाने का काम करता है, और उसका जो सही आंसर है वो है आपका वर्कर बी। कौन सा? वर्कर बी, यानी कार्यकर्ता मधुमक्खी। सी नंबर आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है, वर्कर हनी बी या फिर इसी को बोलते हैं कार्यकर्ता मधुमक्खी।
उसके बाद का क्वेश्चन है पीसी कल्चर किससे संबंधित है? Pisciculture is related to which. आप सबको मैंने पहले ही बता दिया कि पीसी कल्चर क्या होता है। मछली पालन यानी क्या बोलते हैं, मछली पालन को ही हम लोग पीसी कल्चर कहते हैं। ऑप्शन दिया हुआ एक्वेटिक प्लांट यानी कि जल में जल में पौधे, जलीय पौधे, एक्वेटिक एनिमल यानी जलीय जीव जंतु, इंसेक्ट ऑफ कॉटन यानी कि रेशम के जो है कीट, पोल्ट्री फार्म यानी कुक्कुट पालन जिसमें मुर्गी वगैरह पाला जाता है। तो क्या आंसर हो जाएगा? साफ साफ इसमें सही का आंसर है बी नंबर, एक्वेटिक एनिमल यानी कि जलीय जीव। मछली आप जानते हैं कि जलीय जीव होते हैं। इनके अलावा इससे और एक जो है रिलेटेड वर्ड आता है एक्वाकल्चर। क्या आता है? पीसी कल्चर के जगह एक और वर्ड आता है एक्वाकल्चर, जिसमें आप लोग क्या करते हैं, ए, क्या बोलते हैं, मछली पालन के साथ साथ अन्य जलीय जीव भी क्या करते हैं उसमें पाला जाता है। ठीक है बच्चों, तो ये इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी नंबर हो जाएगा। ठीक है, पाँच क्या बोलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग करते हैं। निम्नांकित में कौन सी बीमारी मुर्गियों में होती है? मुर्गियों का मतलब होता है कुक्कुट, या फिर आप डोमेस्टिक फाउल्स भी बोल सकते हैं आप उसको। Which of the following disease occurs in chickens? Chickens में कौन सा या मुर्गियों में कौन सा बीमारी होता है? स्मट, कॉलेरा, रानीखेत, स्मट और कॉलेरा दोनों, यानी ए और बी दोनों दिया हुआ ऑप्शन। क्या आंसर हो जाएगा इसका? इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो रानीखेत हो जाएगा। रानीखेत जो बीमारी होता है वो मुर्गियों में होता है। स्मट एक फंगस है, कॉलेरा एक बीमारी है जो मनुष्यों में होता है। ठीक है, तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो रानीखेत हो जाएगा। नेक्स्ट, ताई ताइचुंग इसमें से किसकी किस्म है या किसकी वैरायटी है? Taichung is the variety of which hybrid. ठीक है, ताइचुंग किसकी हाइब्रिड है या किसकी किस्म है? ऑप्शन है पैडी यानी धान, बी नंबर ऑप्शन है ये, क्या बोलते हैं गेहूं यानी व्हीट, मेज का मतलब भुट्टा यानी मकाई का, रीड का मतलब होता है इख जिसको आप गन्ना कह लीजिए। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका जो सही आंसर हो जाएगा, ताइचुंग जो होता है वो धान की एक किस्म है, धान की एक हाइब्रिड नस्ल है पेड्डी, पेड्डी का एक नस्ल है ताइचुंग। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा पेड्डी धान। इस किस्म का आपको जो है अगर ऑप्शन दिखे तो आप इससे ही आंसर कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोनालिका तथा कल्याण सोना एक किस्म है, सोनालिका और कल्याण सोना। जी हाँ, इस चैप्टर में आपको जो है ना ज़्यादा नस्ल ही पूछे जाते हैं और इसका एक ही लेक्चर करेंगे, उसके बाद इसको छोड़ देंगे। सोनालिका और कल्याण सोना इतना बात बता दीजिए कि किसका वैरायटी है, ये व्हीट, मेज, पैडी या कॉटन। क्या आंसर हो जाएगा इसका? इसका जो आंसर हो जाएगा, आंसर हो जाएगा व्हीट आंसर हो जाएगा। क्या आंसर हो जाएगा? व्हीट आंसर हो जाएगा, यानी कि आपका गेहूं। सोनालिका और कल्याण सोना आपने पढ़ा है कि भाई गेहूं का जो है ना ये है, किस्म है।
नेक्स्ट क्वेश्चंस में गोल्डन राइस में पाया जाता है। देखो बेटा, गोल्डन राइस में कौन सा विटामिन पाया जाता है? Vitamin C, vitamin B twelve, vitamin A और विटामिन डी। इसका आंसर जो हो जाएगा विटामिन ए। गोल्डन राइस में कौन सा विटामिन पाया जाता है? और विटामिन ए पाया जाता है। या फिर इस तरीके से भी क्वेश्चन कर सकता है कि विटामिन ए किसमें पाया जाता है। अगर ऑप्शन में गोल्डन राइस दिखे तो आंसर कर दीजिएगा। इनके अलावा विटामिन ए के बारे में आपको नॉलेज होगा कि गाजर में खास करके ये बहुत मात्रा में पाया जाता है, ठीक है। और इसकी कमी से एक बीमारी होती है विटामिन ए की कमी से, जिसको रतौंधी कहते हैं या नाइट ब्लाइंडनेस कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? रतौंधी कहते हैं या फिर नाइट ब्लाइंडनेस, रात में सही से ना दिखाई देना, ठीक है, ये बीमारी का एक प्रमुख लक्षण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूसा शुभ्रा एक किस्म है। पूसा शुभ्रा जो है किसका किस्म है? Pusa Shubhra is the variety of wheat, cauliflower, chilli, cabbage. तो मैं इसका आंसर कर देता हूँ, ये हो जाएगा आपका कैबेज का हो जाएगा, यानी जिसको हम लोग पत्ता गोभी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? पत्ता गोभी बोलते हैं। पत्ता गोभी का एक जो है ना, ये क्या है, वैरायटी है, कैबेज का एक वैरायटी है पूसा शुभ्रा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेशम के धागे में कौन सी प्रोटीन पाया जाता है? या फिर आप ये भी कह सकते हैं कि सिल्क के धागे में कौन सी प्रोटीन पाया जाता है। ये सेवेंथ क्लास का क्वेश्चन है एक्चुअली, ठीक है। तो इसमें जो प्रोटीन पाया जाता है वो होता है कौन सा प्रोटीन? Fibrin protein. कौन सा प्रोटीन? Fibrin protein. अब बोलेंगे फाइब्रिनोजिन किसमें रहता है? तो फाइब्रिनोजिन जो ऑप्शन बी में दिया हुआ है वो किसमें पाया जाता है? वो आपका जो है प्लाज्मा में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? प्लाज्मा में पाया जाता है। प्लाज्मा क्या होता है? खून का जो है ना पचपन प्रतिशत भाग को प्लाज्मा कहते हैं, जिसमें पानी ज़्यादातर रहता है और कुछ प्रोटीन भी रहता है। एल्ब्यूमिन भी प्लाज्मा में रहता है और आपका ग्लोब्यूलिन भी प्लाज्मा ही में ही रहता है, ठीक है। यानी फाइब्रिन जो होता है वो आपके रेशम के धागे में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन और सेशंस का लास्ट क्वेश्चन है, क्लोरेला। क्लोरेला निम्नलिखित में से क्या है? वैसे क्लोरेला आपको क्या लगता है? आप जल्दी से इसका आंसर करने की कोशिश कीजिए। ऑप्शन दिया हुआ है bacteria, algae, protozoa, single cell protein. इस किस्म का अगर आपको ऑप्शन दिखे तो आप आंसर कर दीजिएगा क्या? एल्गी कर दीजिएगा। एक्चुअली ये एल्गी है क्लोरेला, लेकिन एल्गी में क्या है? ये सिंगल सेल प्रोटीन है। लेकिन इस तरीके का ऑप्शन अगर है अगर आपके इसमें तो आप एल्गी को ही प्राइमरी दीजिएगा, प्राथमिकता दीजिएगा, ठीक है। तो दोस्त मिलते हैं अगले सेशंस में, इसी चैप्टर का और दस क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। उसके बाद जो है ना इस चैप्टर को हम लोग खत्म कर देंगे। टेंथ चैप्टर यानी आपका माइक्रोब्स इन ह्यूमन लाइफ या फिर आ, उसी को हम लोग करेंगे, सूक्ष्म जीव, और वो सबसे इम्पोर्टेंट हम लोग का चैप्टर रहेगा रहेगा। तब तक मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।